हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको ये लिली है और देखिए मेरे पॉट में ये लिली खिली हुई है। जैसे कि मैंने पहले अभी अभी कुछ दिनों पहले क्या हुआ था कि मुझे लगा था ये पेड़ मर गया है। तो इसमें एक भी पत्ता नहीं देख सकते हो, देखो इसके, कोई भी पत्ता नहीं है इसमें। लेकिन ये एक इतना सा ये निकल कर एक तो मुझे आइडिया तो हो गया था कि इसमें कोई फ्लावर का ये आने वाला है। तो लेकिन देखिए इतना सुंदर फ्लावर आया है और मन इतना खुश हो गया इसको देखकर कि बहुत बहुत अच्छा लग रहा है, क्योंकि ये मेरा फ़र्स्ट फ्लावर है इस इस पॉट में। और मुझे यकीन नहीं था इसका, मैं तो मुझे था कि ये वाइट कलर का कुछ होगा, लेकिन इसका कलर इतना प्यारा कलर है और मन बहुत खुश हो गया इसको देखकर। और कहाँ तो मुझे लग रहा था ये पेड़ कहीं मर तो नहीं गया, लेकिन जब मैंने इसके बारे में पता करा और सर्च करा तो ये लिली का प्लांट है और ये एक तरह की लिली है। अगर मैं इसके पूरा ये एग्जैक्ट नाम मेरे को आइडिया नहीं है, लेकिन ये लिली का ही एक प्रकार है। मेरे पास रेन लिली भी है तो ये भी लिली है और ये मेरे हस्बैंड लाए थे, पता नहीं उनके ऑफिस में बहुत ज़्यादा इन हो गए थे तो एक दो तीन ये भी लेकर आए थे और फिर इसमें पत्ते भी बहुत अच्छे आए थे, सर्दियों में इसमें पूरे में पत्ते थे, लेकिन अभी क्या कुछ समय पहले इसमें पत्ते सारे ख़त्म हो गए, तो मुझे लगा कि ये प्लांट तो गया, और लेकिन अभी इसमें देखिए इसमें ये निकला तो मुझे लगा कि कुछ ना कुछ तो इसमें फूल वगैरह आने वाला है। और अभी इसमें देखो पंद्रह बीस दिन के बाद इसमें देखो ये क्या सुंदर फूल आया है और मन खुश हो गया। अगर आपके गार्डन में ऐसा सरप्राइज़ कभी मिल जाता है तो आप यकीन मान सकते हैं कि कितना खुशी मिलती है। और इसमें लेकिन मैंने क्या करा, मेरा अगले पिछले साल तो इसमें कुछ भी पिछले ये मेरे कम से कम एक साल या कुछ कुछ टाइम हो गया है मेरे को, ये नीचे लगी हुई थी मेरी दरअसल नीचे वाला छोटा गार्डन में, आ, लेकिन उसमें फूल नहीं आए थे तब तक, तो लेकिन मैं इसको इस पॉट में शिफ्ट कर कर ऊपर लेकर आ गई और तब तक अभी पूरा साल तो इसमें का ही, लेकिन अब जब मैंने देखा तो इसमें समर में फ्लावर आते हैं, तो अभी आ, मार्च से इसमें आ, स्टार्ट हो गया था, इतना सा इसका ये कोपल जैसा निकला हुआ था, फिर इतना हुआ, फिर इतना हुआ, तो इस तरह से अभी इसमें देखिए कितना सुंदर फ्लावर आया है। और, और, और अभी ये दो तीन और खिलने वाले हैं देखिए। और इसमें क्या होता है, एक पहले से एक कमल जैसी, एक कोपल जैसे निकलता है और फिर उसमें से ये सारा का सारा इसमें तीन चार एक साथ फ्लावर आते हैं, तो ये एक और स्टिक टाइप रहती है। और इसमें मैंने देखा कि इसमें अगर ये रखे रहें तो वापस से इसमें देखना थोड़े समय में पत्ते भी आने लग जाएँगे। मतलब इसको छेड़ना नहीं है, आपको ये पॉट को बने रहने देना है और इसमें से अपने आप इसको छेड़ना नहीं है। ऐसा लगता है कि मर गया है प्लांट, लेकिन ऐसा नहीं होता है। इसमें से अपने आप पत्ते निकल जाएँगे और वापस से ये अपनी पहली वाली फॉर्म में आ जाएगा। और इसमें क्या करा था मैंने आ, कुछ समय पहले मैंने इसमें आ, जब फरवरी का समय था तब तो मैंने इसमें मस्टर्ड केक वाला केक वाला जो मैंने पानी बनाया था वो सब पेड़ों में डाला था जनवरी फरवरी में। उसके बाद मैंने एक महीने बाद वापस से इसमें क्या डाला था वर्मी कंपोज वो भी मैंने डाला था। और और उससे पहले जो मैंने इसमें क्या क्या डालती रही हूँ, उससे पहले मैंने एक बार जो मैं अपना किचन गार्डन का वो वेस्ट बनाती हूँ, उसका नीचे पानी जो निकलता है उसको भी मैंने डाला था। तो ये मैंने तीन चार चीज़ें इनमें फॉलो करी है और क्योंकि मैंने जो जो इस पेड़ के लिए करा है उसके बारे में मैं बता रही हूँ ये कि इस पेड़ में मैंने क्या क्या करा है। तो ये चीज़ें मैंने इस पेड़ में करी थी। और जब ये सर्दी भी थी ना तो भी इसमें पेड़ जो पत्ते थे बहुत सुंदर लग रहे थे। ऐसा नहीं है सुंदर नहीं लग रहे थे। और आ, मुझे तब पता नहीं था इसमें फ्लावर कब आते हैं। तो अभी जैसे ही मेरे को जब आइडिया लगा था तो मैंने इसके बारे में सर्च करना लग गई थी। और तब आ, मैंने सर्च करा कि इसमें मार्च अप्रैल में मार्च अप्रैल में ये समर का प्लांट है और समर में इसमें फ्लावरिंग होती है। तो मन तो बहुत खुश हो गया है कि इतना सुंदर फूल देखकर किसका मन खुश नहीं होता है। तो बहुत बहुत आनंद आ गया इस फूल को देखकर और मुझे लग ही रहा था कि मैं अभी क्या वीडियो बनाऊं, मुझे लग रहा था, लेकिन बहुत सुंदर देखिए फ्लावरिंग देखिए कितनी सुंदर है और अभी भी और सारे फूल आने वाले हैं इसमें, तो बहुत बहुत अच्छा लग रहा है मेरे को। तो मैंने इसकी केयर भी ऐसे करी थी, तो ये एक तरह से मान लिया आपकी टिप्स एंड केयर ही हो गई। और हाँ, इसमें पानी भी वेल ड्रेन होना चाहिए, आराम से इजी गोइंग, इसमें ठहरता नहीं है पानी। और मिट्टी देखिए अभी भी इसमें मैंने शाम को ही पानी डाला हुआ है इसमें, आ, मिट्टी गीली ही है। तो और और क्या इसमें थोड़ी थोड़ी सी इसमें खुदा, क्योंकि इसमें बल्ब बल्ब है अंदर, तो जब भी अपने आप ये जैसे अपने रजनीगंधा या रेन लिली में नहीं है बढ़ते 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 बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, तो वो भी प्रोसीजर अगर बड़े में लगाते तो और ज़्यादा बढ़ाते। अभी ये दस इंच का पॉट होगा तो इसमें लगा हुआ है मेरा, उसमें भी ये इतना खाली है, तो उसमें भी ये रिज़ल्ट आए तो बहुत बढ़िया बात है। और अभी इसमें देखते हैं आगे कैसे इसका केयर और करती रहूँगी मैं, तो आपके बारे आपको उसके बारे में भी बताती रहूँगी। और थोड़ी थोड़ी सी इसमें फिर ऊपरी ऊपरी तरह से कोई भी लिक्विड डाल दीजिए आप, छाछ वाला भी। मैं तो हर चीज़ इसमें ऐसा नहीं है कि नहीं डालती हूँ, कि जो भी होता है वो सब यूज़ करती हूँ। तो और लेकिन मेरे को बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिला है। मैंने इस बार इसमें बहुत चीज़ें डाली है, जैसे जैसे मैंने अभी आपको सब बताया है तो सारी लिक्विड बेस भी और वर्मी कंपोज दोनों सब तरह की खाद डाली है इसमें मैंने। तो आप भी इस तरह से फ्रेंड्स फॉलो करिए कोई भी चीज़ को और अपने एक्सपीरियंस से सीखिए और देखिए उसमें कितना मज़ा आता है और खुशी मिलती है। तो आप मेरी नेक्स्ट वीडियो में अपन मिलते हैं। तो थैंक यू फ्रेंड्स, लाइक और सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए मेरे चैनल को। Thank you friends.